दोस्तों, देवदास फ़िल्म को लेकर कम लोग ही जानते हैं कि शाहरुख खान से पहले ये फ़िल्म सलमान खान को ऑफ़र हुई थी। लेकिन भंसाली संग सलमान खान की बात नहीं बनी और किंग खान ने देव बाबू बनकर वो कमाल दिखाया, जिसे आज तक दर्शक भूल नहीं पाए हैं। वही जैकी श्रॉफ वाला चुन्नी बाबू का किरदार सबसे पहले गोविंदा और सैफ अली खान को ऑफ़र हुआ था, लेकिन फिर किसी से बात नहीं बनी तो जैकी श्रॉफ को फाइनल किया। इस फ़िल्म का गाना डोला रे डोला को शूट करने में सात दिन से भी ज़्यादा समय लगा था। इस सॉन्ग के लिए ऐश्वर्या ने अपने कानों में बहुत हैवी झुमके पहनी थी। इसकी वजह से डांस करने के दौरान उनके कान से खून बहने लगा था, लेकिन उन्होंने अपना गाना पूरा किया। और तो और इस फ़िल्म का एक और गाना काहे छेड़ मोहे में माधुरी ने 30 किलो की ड्रेस पहनी थी। इसके अलावा फ़िल्म में नशे वाला सीन के लिए शाहरुख खान ने रियल में शराब पी थी। और तो और इस फ़िल्म में ऐश्वर्या के लिए स्पेशली कोलकाता से 600 साड़ी मंगवाई गई थी। वही सॉन्ग डोला रे डोला लिखने में एक हफ़्ता लगा था, क्योंकि फ़िल्म के डायरेक्टर इस सॉन्ग की लाइन एक एक परफेक्ट चाहते थे। वैसे आपको ये मूवी कैसी लगी थी कमेंट में ज़रूर बताना।